Welcome to class and test. Now the new chapter is verbs. अब हम लोग देखते हैं वर्ब्स। तो everyone know what is verbs? Tell me. Doing words are called verbs. Doing words, वैसा वर्ड्स जिससे कि कोई काम होता हुआ प्रतीत हो उसे कहते हैं वर्ब्स। और हिंदी में कैसे कहते हैं? जिस शब्द के अंत में ना हो वह होता है वर्ब। जैसे खेलना, खाना, पीना, कूदना, सोना, रोना, गाना, सब के अंत में ना है, है ना? तो ये सब क्या है? वर्ब। और प्ले, कम, गो, ये सब क्या है? डूइंग वर्ड्स। इससे पता चलता है कि कोई काम हो रहा है। तो words definition is doing words, है ना? कैसा वर्ड्स? तो doing words are called verbs. उसे क्या कहते हैं? वर्ब्स कहते हैं। Simple example, they tell us what persons, animals और things are doing. Doing verbs are called verbs. यानी वर्ब्स हमें यह बताता है कि कोई भी पर्सन, एनिमल या थिंग्स क्या काम कर रहा है, क्या वर्क कर रहा है। वह जिस वर्ड से पता चले उस वर्ड्स को कहते हैं वर्ब्स। जैसे देखिए, this dog क्या कर रहा है? भूख रहा है। वेरी गुड। इंग्लिश में कहते हैं इसे क्या? बार्क्स। तो B A R K S, barks, ये क्या हो गया हमारे को? वर्ब। The dog barks, कुत्ता भूकता है। चाइल्ड विप्स, क्या कर रहा है बच्चा? तो रोता है, चाइल्ड रोता है। तो विप क्या है? वर्ब है और इसमें एस लगा हुआ है, है ना? चाइल्ड विप्स, तो विप्स क्या हो गया हमारे को? वर्ब। सी प्लेज, वह खेलती है, तो प्लेज क्या है? Doing word. ये जो देख रहे हैं ना, ये जो वर्ड है यह बता रहा है कि कुत्ता क्या करता है, बच्चा क्या कर रहा है और बच्ची ये क्या कर रही है, वह क्या कर रही है। तो प्लेज खेलती है, है ना, वह पढ़ती नहीं, खेलती है। तो these are doing words and doing words are called verbs. All doing words are verbs. जितने भी डूइंग वर्ड्स हैं वो आंखों से दिखाई नहीं देते हैं, वो कर, काम करते हुए, वर्किंग होते हुए दिखाई देते हैं, है ना। तो डूइंग वर्ड्स आर वर्ब्स, है ना। So simple. अब देखिए यहां पर क्वेश्चंस आ गया। हम लोग पढ़ते कैसे हैं? एक्सरसाइज के द्वारा। Do exercise and learn. Look this picture और बताइए कि यह बच्चा क्या कर रहा है। जमाई लेना, नींद आ रहा है ना। उसे इंग्लिश में कहते हैं Y A W N, yawn. Y A W N, नींद आ रहा है ना, Y A W N. This boy क्या करता है? एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज क्या हो गया हमारे को, क्या करता है? तो एक्सरसाइज करता है। तो एक्सरसाइज इज वर्ब। एक्सरसाइज क्या है? वर्ब हो गया। और ही इज ब्रशिंग, मुंह साफ कर रहा है, दांत, है ना, brush, B R U S H, brush. हम ब्रश को बारे में नहीं कह रहे हैं, टूथ ब्रश के बारे में नहीं कह रहे हैं, हम कह रहे हैं ब्रशिंग, ब्रश कर रहा है, ब्रश, है ना, ब्रश करना, दांत साफ करना। तो ब्रश क्या हो गया आपका? वर्ब हो गया। Next, this boy, what is he doing? Bathing, very good, bath, स्नान करना। तो B A T H, bath क्या हो गया? Verb. Bath is a verb. And look this boy, smart boy, what he do? Dance. Okay, very good, dance. तो डांस, ही डू डांस, तो डूइंग वर्ड है डांस, तो डांस क्या हो गया? Verb. Look this boy, what he do? Eat. Yes, it is verb, E A T. Look this girl, इच्छा व्यक्त करना, पापा पापा आज हमको खिलौना खरीद दीजिएगा, शाम में टॉफी ला दीजिएगा। विश, इच्छा व्यक्त करना, W I S H, wish, या प्रणाम किए तो कहे आशीर्वाद दीजिए पापा जी, है ना। ये देखिए दिस बॉय क्या कर रहा है? स्कूल जा रहा है, है ना। Go, go to school, G O go. तो दीज आर वर्ब्स, है ना। हम लोग आसानी से देख लिए पिक्चर्स के द्वारा। Next, let's see use of is, am और are. Is, am and are are also verbs, ये भी वर्ब्स ही हैं, है ना। Is, am and are are verbs, ये भी क्या है? वर्ब्स हैं। To show that an action is happening now, कोई एक्शन हो रहा है, ठीक है ना, कोई काम हो रहा है, मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है ना, इस एक्शन कोई हैपनिंग है, चल रहा है, हो रहा है, अभी कंटिन्यू चल रहा है, अभी जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, है ना, एक्शन क्या हो रहा है? हैपनिंग है, टीचिंग चल रहा है, स्टडिंग चल रहा है, रीडिंग चल रहा है। तो उस हैपनिंग को शो करने के लिए हमें इज, एम और आर वर्ब का यूज करना होता है। We use to a being verb, इसके लिए हम लोग बीइंग वर्ब का यूज करते हैं। कैसा verb? Being verb, B E I N G बीइंग वर्ब। और ये बीइंग वर्ब का प्रेजेंट फॉर्म में होता है। Example is, am and are. क्या क्या होता है? Is, M और आर. वर्तमान में कोई काम हो रहा है तो उसके लिए हम लोग is, M और आर का उपयोग करते हैं। लेकिन भूतकाल में कोई काम हो रहा था तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं वाज और वेयर का। ठीक है, भूतकाल में कोई काम हो रहा था तो उसके लिए हम लोग कौन सा बीइंग वर्ब यूज करते हैं? वाज एंड वेयर। लेकिन वर्तमान काल में कोई काम हो रहा है, प्रेजेंट टाइम में कोई काम हो रहा है, तो उसके लिए यूज करते हैं हम लोग is, am and are, being verb, है ना। तो three being verbs in present form, is, am and are, was and and were in past form. जैसे I am having snacks, मैं स्नैक्स खा रहा हूं, नाश्ता कर रहा हूं, ठीक है ना, स्नैक्स खा रहा हूं। I am having snacks, I के साथ एम लगता है, सभी लोग जानते हैं। Ritu is dancing, Ritu dance कर रही है। क्या कर रही है रितु? हम पूछते हैं रितु क्या कर रही है अभी उस कमरे में, तो रितु इज डांसिंग, पापा रितु इज डांसिंग। तो इज क्या है आपका? बीइंग वर्ब है। उसके बाद डांसिंग तो वर्ब है ही, लेकिन ये इज भी क्या है, एम भी क्या है, being verb. Children are playing, are क्या है, बीइंग वर्ब, और प्लेइंग तो वर्ब है ही, प्ले तो वर्ब है ही, प्ले में I N G add कर दिए। जब आपका बीइंग वर्ब रहेगा तो उसके बाद जो वर्ब रहता है ना, बीइंग वर्ब के बाद जो डूइंग वर्ड रहेंगे उसमें I N G add कर देते हैं। I am having a snacks, मैं स्नैक्स खा रहा हूं। Ritu is dancing, Ritu dance कर रही है। Children are playing football, children football खेल रहे हैं, है ना। तो ये सब काम अभी वर्तमान में हो रहा है, तो वहां पर हम लोग क्या करते हैं, बीइंग वर्ब का यूज करते हैं। वर्तमान में कोई काम यूज होता है तो, और उसके बाद जब डूइंग वर्ड्स लगाते हैं तो उसमें I N G add कर देते हैं। क्लियर है? ओके, देखिए, the verb is the most important word in a sentence. It is not just a doing word, it also tells us something about a person और थिंग। वर्ब के बिना तो सेंटेंस का कल्पना करना ही बेवकूफ़ी है। सबसे इंपॉर्टेंट थिंग आपका एक वर्ब भी है, है ना। तो वर्ब आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है सेंटेंस में, और वह सिर्फ बताता क्या है कि डूइंग वर्ड है। सिर्फ उतना ही नहीं, ये ऑल्सो बता रहा है कि कोई काम हो रहा है या हो रहा था, है ना, वह भी दर्शाता है। तो वो कौन सा वर्ड है? बीइंग वर्ब, है ना। तो देखिए हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं और क्वेश्चंस देखिए।
Complete the following sentences, निम्न सेंटेंसेज को कंप्लीट करो, पूरा करो, using is am are, is am और आर का उपयोग करके, and take verb from the help box given, और जो वर्ब लेना है वो इस हेल्प बॉक्स से उठा लेना है, है ना। हेल्प बॉक्स गिवन या हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, उसमें से वर्ब को चुन लो और ये सेंटेंस को कंप्लीट करो। Also add I N G to the verb, और जो भी वर्ब चुनोगे उसमें I N G जरूर ऐड करना। और one has been done for you, एक आपके लिए कर दिया गया है, जैसे समझ लीजिए रिंकी इज डांसिंग, है ना, रिंकी डांस कर रही है अभी वर्तमान में। तो let's start. Second, the birds, the birds, the birds के लिए क्या हो जाएगा? बर्ड्स के लिए कौन सा वर्ड ले लें इसमें से? मोस्ट सुटेबल वर्ड हो गया फ्लाई, है ना। मोस्ट सुटेबल वर्ड क्या हो गया? फ्लाई। और क्या लिखा हुआ है? B I R D S, birds, मतलब एक से ज्यादा चिड़िया है। तो इज एम एंड आर में क्या लगेगा? आर। प्लूरल के लिए आर लगता है, आर। और ले लें कौन? फ्लाई, तो एफ एल वाई, और इसमें क्या कहा गया है? I N G जोड़ने के लिए, तो I N G जोड़ दीजिए, तो द बर्ड्स आर फ्लाइंग हो गया, सिंपल। नेक्स्ट है आई, मैं, तो कौन सा वर्ड ले लूं इसमें से? स्टडी ले लूं, I am studying, I am studying लिख सकते हैं। चलिए लिख देता हूं, I am studying, S T U D Y I N G, studying. The lion, शेर क्या करेगा? रोअर करेगा, गरजेगा, है ना, लायन गरजता है। तो द लायन एक शेर है, लायंस नहीं ना है, एक शेर है, तो हम लोग लिख सकते हैं द लायन इज, है ना, द लायन के साथ क्या लगेगा? इज। उसके बाद जो वर्ब आएगा R O A R, roar, और इज जब लग गया, है ना, बीइंग वर्ब जब लग गया, तो उसके बाद जो वर्ब रहेगा डूइंग वर्ड, उसमें क्या करेंगे? I N G add कर देते हैं, R O A R I N G, roaring, शेर गरज रहा है अभी चिड़ियाघर में, है ना। आई हंग्री, मैं भूखा हूं, तो क्या हो जाएगा आई के साथ? एम, आई एम हंग्री, मैं भूखा हूं, है ना। हंग्री बॉय, हंग्री बॉय भूखा लड़का, यानी भूखा, हंग्री क्या है? एडजेक्टिव है, इसलिए हंग्री में I N G नहीं लगेगा। क्लियर है? नेक्स्ट है, नहीं तो हम लोग यहां से एक वर्ड अगर चुनना है, वर्ब भी चुनना है, सॉरी एक वर्ब भी चुनना है, तो हम लोग ले ले feel, F double E L, मैं भूख महसूस कर रहा हूं, बड़ी भूख लगी है, मैं भूख महसूस कर रहा हूं, मैं बोलता हूं क्या, मैं भूख महसूस कर रहा हूं, तो लिखता हूं क्या, I am feeling, F double E L I N G, क्लियर है? F double E L I N G, मैं भूख महसूस कर रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट है पेरेंट्स टू द पार्टी, कौन सा ले लूं वर्ड? गो, पेरेंट्स गो ले लूं। Parents are going to the party, A R E R, parents हो गए, है ना, माता पिता, आर तो आर लग जाएगा, दो व्यक्ति हो गए, going, G O I N G, going to the party. Next he hard, तो क्या ले लूं? वर्क ले लूं, ही के साथ वर्क ले लेता हूं, तो he is working hard, he is working, W O R K I N G, working hard, he is working hard. So simple. तो आप देख लिए ना किस तरह से हम आसानी से इसे हल कर दिए। एग्जाम में आएगा बना डालेंगे, छोड़ेंगे नहीं, है ना। मेरे स्टूडेंट्स कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ते हैं। नेक्स्ट चलिए, अब ये तो और आसान है, भारी वाला पहले ही बना लिया, अब हल्का वाला क्वेश्चन आया है। Fill in the blanks with is am are, is am और आर फिल करना है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को देखते हुए। तो सी माई मदर, तो सी के साथ क्या लगेगा? इज। चलिए आप लोग बताते जाइएगा। आई के बाद क्या लिखे? Am. Very good, I am a boy. The man क्या हो जाएगा? आर, नहीं ना, अच्छा इज होगा सब कोई। Is the man is angry. It a kitten, क्या होगा? It is a kitten, it is a kitten. Her teeth क्या होगा? टूथ से बना हुआ है टीथ, अच्छा प्लूरल है तो क्या हो जाएगा? Are. Her teeth are white. Now we see use of was and were. अब हम लोग देखते हैं वाज एंड वेयर का उपयोग करना। चलिए, was were is the past form of is am and are. Is am और आर का पास्ट फॉर्म होता है वाज एंड वेयर। दो वर्ड्स हैं, एक है वाज, वाज यूज होता है सिंगल पर्सन के लिए पास्ट फॉर्म में, और वेयर यूज होता है मोर देन टू, टू या मोर देन टू, है ना, सिंगल से ज्यादा, मोर देन सिंगल, टू या मोर से देन टू के लिए हम लोग यूज करेंगे क्या? वेयर का, और एक पर्सन के लिए यूज करेंगे वाज का। जैसे he was going to school, he के लिए क्या यूज होगा? Was. They were fighting, they के लिए क्या यूज होगा? वेयर। यानी हम लोग कह सकते हैं आपको ही, सी, इट और एक नाम, वन नेम, एक नाम वन नेम, जैसे राम रहे, गीता रहे, सीता रहे, इन सब के साथ पास्ट फॉर्म में हम लोग क्या चीज यूज करते हैं? वाज, है ना, या I was, I was. दे के साथ वेयर, you के साथ वेयर, ठीक है ना। और एक से अधिक नाम रहे, दो या दो से अधिक नाम रहे, जैसे राम एंड सीता तो वेयर है ना, सोहन मोहन एंड गीता वेयर हो जाएगा। क्लियर? तो वेयर कहाँ लगता है ये मालूम हो गया, और वाज कहाँ लगता है ये भी मालूम हो गया। Was is used for singular number, was singular number के लिए यूज होता है, and were is used for plural number, और वेयर का उपयोग प्लूरल नंबर के लिए होता है। क्लियर? और वाज का उपयोग किस, वेयर का उपयोग कहाँ करते हैं? पास्ट फॉर्म में, सेंटेंस में पास्ट फॉर्म में हम लोग वाज एंड वेयर का उपयोग करते हैं। तो यहाँ देखिए एक एक्सरसाइज है, चलिए। He sleeping when the postman came, जब पोस्टमैन आया उस समय ही वाज स्लीपिंग, तो क्या लिखाएगा? वाज, वेयर नहीं ना होगा, ही के साथ क्या लगेगा? वाज। हमें वाज या वेयर फिल करना है। दे जंपिंग हाई, दे माने एक से ज्यादा लोग हैं तो were, they were jumping high. I was, है ना, I was reading a book, very good. Many children, क्या होगा? वाज की were, were, very good. Many है तो many children were absent yesterday. These words, was की वेयर, वर्ड्स है तो क्या हो जाएगा? Were, these words were, easy. Zeenat and Aman, दो है तो क्या होगा? Were, Zeenat and Aman were dancing on stage. You going to school, was की were, were, very good. You were going to school. तो so simple, was and were का प्रयोग करना भी बहुत आसान है, है ना। ये देखिए, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, now we see use of has, have and had. Has, have और हैड का प्रयोग करना अब हम लोग देखते हैं। हैज, हैव और हैड का प्रयोग कहाँ करते हैं? Has, have, had denotes their subjects position of something. कोई भी सब्जेक्ट के पोजीशन यानी अधिकार को, स्वामित्व को यदि दर्शाता हो कि यह मेरा घर है, है ना, किसी चीज पर यदि आपको स्वामित्व दिखाना है तो वहां पर आज वो हैज, हैव और हैड का उपयोग करना है। यदि प्रेजेंट टेंस में हो, प्रेजेंट फॉर्म में हो, वर्तमान में हो, ठीक है ना, वर्तमान में किसी चीज पर स्वामित्व दिखाना है तो वहां हम लोग हैज या हैव का उपयोग करते हैं। और भूतकाल, पास्ट टेंस, बीते दिनों में यदि किसी चीज पर स्वामित्व या अधिकार को दिखाना हो, पोजीशन को दिखाना हो, तो वहां पर हम लोग हैड का प्रयोग करते हैं। क्लियर? तो हैज और हैव का उपयोग प्रेजेंट फॉर्म में और हैड का प्रयोग पास्ट फॉर्म में। हैज का प्रयोग वन के लिए, सिंगल के लिए, सिंगुलर के लिए, और हैव का प्रयोग प्लूरल के लिए। तो देखिए he she it, he she it और एक नाम के साथ हैज का प्रयोग होता है, ठीक है। वी है ना, आई हैव, आई के साथ have, we have, you have, they have, और दो या दो से ज्यादा नाम के लिए हम लोग क्या चीज लगाते हैं, हैव का प्रयोग करते हैं। क्लियर। और हैड का प्रयोग कोई भी रहे, I, we, he, she, it, एक या एक से एक अधिक नाम, ठीक है ना, कितना भी रहे, कुछ भी रहे, उसके साथ हम लोग पास्ट फॉर्म में हैड का ही उपयोग करते हैं। सिर्फ हमें प्रेजेंट फॉर्म देखना है। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर यदि रहे तो उसके साथ हम लोग हैज का प्रयोग करते हैं, यानी ही, सी, इट और एक नाम के साथ हैज का प्रयोग। बाकी I have, we have, they have, Ram and Sita have, you have, है ना, इन सब के साथ हम लोग हैव का प्रयोग करते हैं। क्लियर है। अब आप देखिए, शी हैज ए कैट, उसके पास एक बिल्ली है, यानी वह बिल्ली की मालकिन है या उसके पास बिल्ली रखी हुई है, है ना, तो she has a cat. Am और आर, इज, वाज, वेयर का उपयोग नहीं है ना, इससे पोजीशन का पता नहीं चलता है। पोजीशन का पता हैज, हैव और हैड से पता चलता है। वी हैव टू पैरोट्स, हमारे पास दो तोते हैं, है ना, तो हैव लिखे, वी हैव टू पैरोट्स। स्वामित्व दिखाना है, अधिकार दिखाना है, तो हम लोग हैज, हैव और हैड का उपयोग करते हैं। I had a bicycle last year, मेरे पास पिछले साल एक बाइसिकल था, आज नहीं है, चोरी हो गया, है ना, तो I had का उपयोग। क्लियर, पास्ट फॉर्म में। अब यहां देखिए क्वेश्चंस, कहा जा रहा है has is used with singular subject, has singular subject के लिए, have is used with plural subject, have का उपयोग प्लूरल सब्जेक्ट के लिए, और had is used with all kinds of subjects in the past, और पास्ट में सभी तरह के सब्जेक्ट्स के लिए हैड का उपयोग होता है। ये तो मैंने बता ही दिया। अब चलिए क्वेश्चंस देखते हैं। Fill in the blanks with has, have और हैड। हैज, हैव और हैड फिल करना है हमें। सेंटेंस को ध्यान से देखेंगे कि कहीं पर हैज, कहीं पर हैड और कहीं पर हैव फिल होगा, किसमें क्या होगा देखना। Kaveri a painting of Radha Rani, तो क्या होगा, कावेरी के साथ a painting of Radha Rani. Kaveri एक राधा रानी का क्या किया है कि कावेरी के पास क्या है, एक राधा रानी का पेंटिंग है, है ना। तो कावेरी क्या है, एक लड़की है और उसके पास एक राधा रानी का पेंटिंग है जो बहुत खूबसूरत है। तो क्या लगेगा, Kaveri has.
है ना, थर्ड पर्सन सिंगुलर नाउन, एक व्यक्ति है तो कावेरी के साथ has. Nitin a toy car, Nitin के पास एक टॉय कार है, खिलौने वाली गाड़ी है जो लाल कलर की है, बहुत खूबसूरत है, तो क्या होगा? नितिन हैज, है ना, नितिन इज नहीं ना होगा क्योंकि नितिन टॉय कार थोड़ी है, है ना, Nitin has a toy car, Nitin के पास एक टॉय कार है तो हैज लगेगा। Ram a beautiful wife Sita, Ram को एक बहुत सुंदर पत्नी थी और वो कौन थी? सीता, है ना, हमारे श्री राम को थी ना, है ना, राम की पत्नी कौन थी? सीता। तो राम हैड पास्ट फॉर्म में है तो H A D had, clear. तो यहाँ क्या लगेगा? हैड, पास्ट फॉर्म में है, थी तो had. King Dasharath four son, king Dasharath को, राजा दशरथ को चार लड़के थे, तो हैज होगा, हैव होगा, हैड होगा, क्या होगा? हैड। वेरी गुड, क्योंकि वो चार लड़के थे, आज नहीं है, भूतकाल की बात है। Mary a little lamb last year, Mary को पिछले साल एक छोटा सा लैम्ब था, है ना, छोटा सा लैम्ब था मैरी के पास, है ना, तो क्या हो जाएगा? Had. Mary had a last little lamb last year. We pretty flowers, we have pretty flowers, हमारे पास बहुत खूबसूरत फूल है, है ना, जो हम आपको नहीं देंगे, तो we have, H A V E have, वर्तमान में अगर दिखाना है तो हैव का उपयोग करते हैं। तो क्लियर है ये सब, हैज, हैव और हैड का उपयोग करना आ गया आप लोगों को। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओके, इरेज करूं, चलिए इरेज करता हूं। नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। The I N G form, हम लोग वर्ब का I N G form देखे हैं और देखते हैं। Adding I N G, I N G to the verb is the commonest way to change the form of a verb. Verb का सबसे सिंपल वे है कि उसके फॉर्म को चेंज करने का, कि उसमें हम लोग I N G add कर दें। I N G add करके सबसे सिंपल वे में हम लोग चेंज करते हैं। जैसे प्लो, प्लो में जोड़ दिया I N G, P L O U G H में I N जी जोड़ा, हो गया प्लोइंग। प्लो मतलब होता है जोतना, लेकिन I N G का लग गया तो हो गया प्लोइंग, यानी जोत रहा है, है ना, रहा है, क्या हो गया? रहा है, रही है, लग जाता है, है ना, जोत रहा है। स्पीक मीन्स होता है बोलना, लेकिन उसमें अगर I N G जोड़ दीजिए तो हो गया speaking, S P E A K I N G, और इसका मतलब हो गया बोल रहा है। टीच मतलब होता है पढ़ना, लेकिन उसमें I N G जोड़ दीजिए तो T E A C H I N G हो जाएगा, मतलब पढ़ा रहा है, है ना। जंप में I N G जोड़ दीजिए, हो गया jumping, J U M P I N G.
क्राई में आईएनजी जोड़ दीजिए, हो गया crying, C R Y I N G. तो ये भी एक वर्ब का फॉर्म है और इस फॉर्म को बनाना बहुत आसान है, है ना। सिर्फ आईएनजी जोड़ करके हम लोग बना सकते हैं। और जब भी किसी सेंटेंस में इसका यूज करते हैं तो उसके पहले हम लोग बीइंग वर्ब का यूज करते हैं, इज, एम, आर या वाज या वेयर का। अब देखिए एग्जाम्पल्स। अब कुछ वर्ब्स हैं, इसमें हमें क्या करना है, आईएनजी ऐड करना है। टॉक, टॉक में आईएनजी ऐड कीजिए, क्या हो जाएगा, टॉकिंग, है ना, T A L K I N G, talking. Visit में बोलिए क्या हो जाएगा, I N G visiting, V I S I T I N G, visiting. Fight में आईएनजी जोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा आपका, फाइटिंग, है ना। फाइट में जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, फाइटिंग, एफ आई जी लिख दूं, अच्छा, F I G H T I N G, fighting. Work, work में आईएनजी जोड़िए, W O R K I N G, working. Cook में जोड़िए cooking, C double O K I N G, cooking. Learn में जोड़ दीजिए learning, L E A R N I N G, learning. अब एग्जाम में ये आएगा तो, तो मजा आ जाएगा। बार्क में barking, B A R K I N G, barking. Play में आईएनजी जोड़ दीजिए, playing, P L A Y I N G, playing. Pick में आईएनजी जोड़ दीजिए, picking, P I C K I N G, picking. So simple. तो आईएनजी जोड़ करके हम लोग वर्ब का फॉर्म बदलते हैं। और आप यहाँ देखें, चलिए इरेज करता हूं, फिर आगे अगला क्वेश्चन देखूंगा और आगे कुछ सीखूंगा आप लोग के साथ। एक्सप्लोर एंड एसिमिलेट। अब देखिए यहाँ बाइट है, ध्यान देंगे, B I T E bite. अब इसमें आईएनजी जोड़ना है तो ई और आई लगभग सेम सेम होता है, ठीक है ना, ई आई तो एक ही रहेगा। इस ई को हटा दीजिए और जोड़ दीजिए biting, B I T I N G, biting. Dance है, तो डांस में भी जोड़ना है तो इस ई को लास्ट वाले को हटाइए और जोड़ दीजिए तो D A N C I N G, है ना, ई हटा दिए और I N G जोड़ दिए, डांसिंग। तो लास्ट में यदि ई रहेगा तो उस ई को हटा करके और I N G जोड़ देंगे। क्लियर है? जैसे देखिए राइट, तो क्या करें, ई को हटा दें और लिख दें W R I T I N G. Write से हमारे को क्या हो गया, writing, W R I T I N G. उसी प्रकार ड्राइव में लास्ट में ई है तो ई को हटाइए और लिखिए driving, D R I V I N G, driving. So simple. Next है come, C O M E come, क्या करूं, ई हटा दूं और coming, C O M I N G, coming. बहुत आसान है, आप सभी लोग देख रहे हैं। लिस्ट में देखिए केयर, ई हटा दूं तो C A R I N G, caring. Simple. Become, become में क्या करूं, ई को हटा दूं और जोड़ दूं I N G, तो क्या हो जाएगा, becoming, B E C O M I N G, becoming. Next क्या है, लाइक। लाइक में क्या करूं, ई को हटा दूं और जोड़ दूं liking, L I K I N G, liking. तो आप यहां देख लिए, आसानी से आप लोग जोड़ लेंगे। राइट से राइटिंग, ड्राइव से ड्राइविंग, कम से कमिंग, केयर से केयरिंग, बिकम से बिकमिंग और लाइक से लाइकिंग। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं। सभी लोग समझ गए, बहुत आसान था। और जहां भी जिस वर्ड में यदि लास्ट में ई रहे तो हम लोग उस ई को हटा करके और I N G जोड़ करके भी वर्ब के फॉर्म्स को बदल देते हैं। तो आगे देखते हैं कुछ एक और स्पेशल तरह से I N G add करने का। अब देखिए रन, are you N, तो हम लोग बोलते हैं रनिंग, है ना। तो यहाँ क्या हो गया, ये लास्ट वाला वर्ड एक और ऐड कर दिए, ठीक है, R U double N I N G, running हो गया। यानी are you N है तो ये लास्ट वाले वर्ड को पुनरावृत्ति हो जाएगा और उसके बाद I N G जुटेगा, यानी हो गया R U double N, R U double N I N G, running, है ना। नेक्स्ट है क्या, स्विम। अब स्विम में I N G जोड़ना है तो S W I M swim है, तो इसमें लास्ट वाले वर्ड एम को पुनरावृत्ति हो जाएगा और फिर उसके बाद I N G जुटेगा, तो क्या हो जाएगा, swimming, S W I double M I N G, swimming. तो नेक्स्ट देखिए हॉप, इसी तरह से ऐड करना I N G. Hop में अगर करना है तो लास्ट वाला वर्ड पी एक बार और होगा, उसके बाद I N G जुटेगा, यानी होगा क्या, H O double P I N G, hopping.
क्लियर? रन से running, R U N double हो जाएगा, double N I N G running. Clear है? Grip, G R I, last वाला वर्ड पी डबल हो जाएगा, double P I N G gripping. ये सब याद कर लेंगे, एक जगह किया हुआ है। शॉप, लास्ट वाला पी डबल हो जाएगा, S H O double P I N G. ऐसा नहीं कि आप बोल दीजिएगा S H O P I N G, गलत हो जाएगा। S H O double P I N G shopping. Dig क्या हो जाएगा? D I double G I N G digging. Clear? Sit क्या हो जाएगा? Sitting, S I double T I N G sitting. So simple. तो आपने यहां देखा किस तरह से हम लोग वर्ब्स के फॉर्म्स को बदल सकते हैं। तो लेवल टू में वर्ब्स इतना ही काफी है। Okay, thank you.